एक ही पार्टी में फैजु और जन्नत ने कर दिया एक दूसरे को इग्नौर जी हां मौका था सिद्धात निगम और अभी शेक निगम के बुर्दे बैश का जहां टेलिविशन और टिक टॉक स्टार्स के कई साथ सेलेबिटीज ने इस पार्टी में हिस्सा लिया और फैंस हम फैजु और जन्नत को एक साथ देखे लेकिन पार्टी के दौरान यह दोनों हमें अलग-अलग नजर आए जिसके बाद फैंस यह अनुमाल लगा रहे हैं कि all is not well between Faizu और जन्नत बहुत शप्राइजिंग की तरह से मतलब मुझे नहीं लगा था कि इतने अच्छे तरह से सीक्रेट्स और सप्राइज़ रख सकते हैं बट बिल्कुल रखा और बिल्कुल भी आईडिया नहीं था मुझे और यहां पर आकर मुझे पता लगा इंफाक्ट इंटर्व्यू द अमलब मुझे नहीं को..ऑफ तरह से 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 बहुत हैं मुझे और और शूंसे लेया हमुडवि willst में वाल रख बीते हैं एडिग दे 받고 के शम पेके शरी वीडिया बिल्सर सेने गंफाक्ट हैं इस अरे किसे रहे पर अच्छा किए रातों टेहां है और बाकी शूट भी करने हैं, लिकिन वो सब का अबेट में आप लगो को देती रहोंगी, so Yes, that's it! अब भी आपने बीट कर लिया लगा, किसको? War Trailer अच्छा, War Trailer को बीट कर लिया उसके लिए? Actually, मैंने नहीं सोच रहा था, गाना No.1 आएगा, इसलिए नहीं सोच रहा था, किस War Trailer No.1 था लेकिन, जैसे-जैसे मैं सोच थी नहीं है, वो सब आप लोगों के प्यार के वज़े से हो जाता है, उसके साथ भी वैसे हुआ, मुझे नहीं रगा था कि No.1 ट्रेंडिंग होगा, लेकिन दो दिन वो No.1 ट्रेंडिंग रहा, गोल्डवाई, थांकि सो मच! अजारत और अपनित की जमस्टी के बार में क्या देने चाहेंगे, लोग पहले साथ देखना चाहते हो और फाइनली जोए उन्ता काना आ रहेंगे मैं भी बहुत एक्साइट हुँ और यॉम्ड़ अशूर कि बहुत अच्छी अलबम रही होंगी, और हर चीज में बहुत अच्छी रही होगी और इनलब कि बहुत अच्छी और सक्सेफ़ुल अलबम रही और No.1 ट्रेंड करेंडिंग थांकि झाल झाल